नमस्कान, निज्पन लाइब में आपका स्वागेदा मैंने केंदर जंबॉल बड़ी खबर ये आ रही है कि शिरीनगर प्रेस इंकले में आज भाजपा के जो स्टेट सेक्रेटरी है अरगनाईजेशन के शोक कोल उनोंने एक प्रोटेस्ट किया नोखा ही प्रोटेस्ट किया अपने सक्यूरिटी जो उनको प्रोवाइड की गई है उन्होंने वो छोड़ दी और एक आटो रिक्षा में बैठ के वहाँ से as a protest निकल गे और demand करने لगे कि जब तक जो किश्मीर घाटी में वरकर्स हैं पार्टी के जो वरकर्स हैं उनको security cover नहीं देगी तो वो अपनी जो security है वो वापिस नहीं लेंगे वो protest कर रहे थे जो अनंत अनाग में डिस्ट्रिक्ट प्रेजिडेंट जो थे बाजपा के गुलाम मुहमद मीर जिनकी हत्या कर दी गी थी शनिवार देर रात कुछ टर्रिस्ट ने उसी के प्रोटेस्ट में वो आज प्रोटेस्ट करने के लिए श्री नगर में प्रेसिन कलेब में आए और नारेबाजी की और अपनी स्क्यूरिटी वहीं पे छोड़ दी और वो आटो रिक्षा में चलेगे डिमांड यही करते रहे कि जो स्क्यूरिटी कवर है भाजपा के जित्ते भी वहां पे वर्कर्स हैं उनको दी जाए ताकि वो वहां पे फ्रीली गुम सकें लेकिन सवाल यह उड़ता है कि वो नहीं खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे हैं तो क्या उनसे जाहिर सी बात है वो बात नहीं कर पाते कि हमें ऐसे स्क्यूरिटी चाहिए और ऐसे नहीं लेकिन प्रशन यह भी उड़ता है कि अगर जिस तरह से उन्होंने यह प्रोटेस्ट किया है इस साफ तोर पर इशारा करता ह कि वहां पर अभी भी कहीं लीडर्स ऐसे हैं जिनके पास स्क्यूरिटी कवर नहीं है और प्रशासन को चाहिए कि उनको कवर भी देना चाहिए ताकि वो फ्रीली मूव कर सकें अब इलेक्शन जो थी यहां पर पिछले पांच में चरण की इलेक्शन यहां पर खतम हो चुक पांचे मीने के बाद उसी इलाके में आरेसेस लीडर के जो काफी बड़े लीडर थे वहां के उनकी हत्या कर दी गई यह उस समय भी डिमांड कर सकते थे लेकिन उस समय नहीं की लेकिन जिस तरह से किश्मीर घाटी में शनिवार को देर रात जो अनंतना के डिस्ट्रिक प् लेकिन उनका फोन नहीं लग बारा था बता दें कि आज प्रोटेस्ट हुआ है श्री नगर घाटी में और वहां पे प्रेस इंकलेव तक ये पैदल मार्च करते हैं और वहां पे अपनी स्क्यूरिटी छोड़ के एक आटो रिक्षा लेकर कहीं निकल जाते हैं और डिमांड करते हैं कि जब तक हमें स्क्यूरिटी कवर वहां की जो लीडर्स हैं जो वरकर्स हैं पार्टी के उनको नहीं दी गई ये अपनी स्क्यूरिटी वापिस नहीं लेंगे फिलहाल निवस्पाइट में इतना ही मुझे यानि नगेंदर जंबॉल को कैमरामें रिकेश सरकारी के दीजिए जाज़त जाने से पहले गुजारिश होई जाज़त से जादा पेज हमारा लाइक करें ताकि हम आपको पलपल का अपडेट जो है वो देते ने शुक्रिया